Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज जो है IBPS PO PRE का जो है मतलब चारों शिफ्ट हो चुकी है। तो मैंने जो एग्ज़ाम दिया ये फोर्थ शिफ्ट के अंदर मैंने ये एग्ज़ाम दिया है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगी कौन कौन से टॉपिक पूछे गए एंड कौन कौन से टॉपिक जो है वो करने लायक थे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इंग्लिश की बात कर लेते हैं। सो इंग्लिश में पूछा था आरसी, ठीक है। जो आरसी था ये आपका बेस था कुछ इकोनॉमिक्स पे बेस था इस मिस्टर स्मिथ को करके, ठीक है। मतलब नोबेल प्राइज़ जीता, ये सब पूछा था उसके अंदर, मतलब पूरा मतलब पैसे दिया था और काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे इसके, ठीक है। और इसमें एक प्रोलिफिक करके एक वर्ड पूछा था जिसका एंटोनियम हमें बताना था। सो उसका जो एंटोनियम है मैंने लगाया अनफ्रूटफुल। तो आप भी बताइएगा कि आपने क्या लगाया। वर्ड स्वैप के क्वेश्चन पूछे थे, फाइव क्वेश्चन पूछे थे जो कि इजी थे, आराम से आप बना सकते थे। एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन थ्री क्वेश्चन पूछे थे, ये थोड़े से मुझे मॉडरेट लगे। पैराजम्बल भी मॉडरेट पूछा था, मतलब अच्छा खासा पूछा था। चाइनीज़ और यूएस का कुछ पूछा था और कुछ वुमेन का कंपैरिजन हो रहा था वर्क के उसमें, है ना, इक्वल इक्वालिटी को लेकर। वर्ड यूसेज पूछा था जिसमें के एन ओ टी था एक वर्ड, मतलब उसके हमें यूसेज बताने थे कि ये सही से यूज़ हुआ है, कैसे यूज़ हुआ है, ठीक है। एक था right, W R I T E को लेकर एक बना था, एक मुझे याद नहीं आ रहा, आप बताइएगा कि वो क्या था। बाकी मिसलेनियस क्वेश्चंस पूछे थे, ठीक है। सो ये क्वेश्चंस पूछे गए थे इसके अंदर, जिसके अंदर आप आरसी कर सकते थे, वर्ड स्वैप इजी था, आराम से कर सकते थे, ठीक है। एक रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन भी पूछा था, वो भी इजी था, जिसका मेरा फर्स्ट ऑप्शन आ रहा था, ए से स्टार्ट हुआ था वो, ठीक है, ए सी करके ऐसा, ठीक है। सो मैंने इसके अंदर ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं इंग्लिश के अंदर। सो इंग्लिश का लेवल जो था वो मॉडरेट था, मतलब बहुत इजी भी नहीं था क्योंकि जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन था काफ़ी लेंदी पूछा था, इजी नहीं था, ठीक है। सो मॉडरेट था इसका लेवल। सो बाकी हम बात कर लेते हैं एप्टीट्यूड की। सो इसके अंदर डीआई क्वेश्चन पूछे थे। डीआई जो है तीन डीआई पूछी गई हैं। एक तो आपकी बार ग्राफ था, ठीक है, और ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी ट्वेल्व और ये था टू थाउजेंड ट्वेल्व और टू थाउजेंड सिक्सटीन का करके दे रखा था और एक्स और वाई दे रखा था। सो उसके अकॉर्डिंग हमें वो करना था, मतलब डेटा दे रखा था। ईजी थी ये वाली डीआई, आराम से कर सकते थे। इसके फाइव टू सिक्स क्वेश्चन देखने को मिले थे, ठीक है। टेबुलर डीआई जो थी उसके अंदर हमें टेबुलर जो डीआई थी उसके अंदर हमें सोल्ड अनसोल्ड, ठीक है, मतलब क्या दिया था, डेटा दिया था टोटल, मतलब पब्लिश जितनी बुक पब्लिश की गई है वो थी और उसमें से कितनी सोल्ड हुई है, मतलब वो परसेंटेज में हमें निकालना था। Then हमें सब्ट्रैक्ट करके अनसोल्ड वाला डेटा निकालना था, तो ये पूछा गया था, ठीक है। इजी था, थोड़ा सा बहुत कैलकुलेटिव, थोड़ा भी नहीं बहुत कैलकुलेटिव था क्योंकि वैल्यूज जो थी ना उसकी काफ़ी बड़ी बड़ी पूछी थी। फिर कैसलेट डीआई ये मैंने नहीं करी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन इजी था, आराम से कर सकते थे आप। सिक्स फाइव टू सिक्स क्वेश्चन थे इसमें भी। अप्रॉक्सीमेशन इजी था, आराम से कर सकते थे। अरिथमेटिक में मैंने एक ही क्वेश्चन बनाया था, वो था आपका वो रेशियो वाला क्वेश्चन था ना, एसआई और सीआई को लेकर, ठीक है, जिसका आंसर कुछ थर्टीन इस टू ट्वेंटी टू शायद यही आंसर था, ठीक है। So total number of attempt जो हो गए एप्टीट्यूड में मेरे ट्वेंटी वन क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं इसके अंदर मैंने, ठीक है। सो बाकी आप बताइएगा, इसका लेवल भी मॉडरेट था, कैलकुलेटिव बोलेंगे इसके अंदर, मतलब ईजी नहीं था, कैलकुलेटिव बोलेंगे। इसके अंदर आपकी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए तो ही आप मतलब डीआई कर सकते थे इसकी। अब हम करते हैं रीजनिंग की बात। तो रीजनिंग में जो है पैरेलल रो सीटिंग अरेंजमेंट था, ये मैंने नहीं करा क्योंकि मेरे पे टाइम ही नहीं बचा था, ठीक है। फ्लोर बेस्ड पजल मैंने की है, ईजी थी। Month and date based puzzle की है, ये भी बन गई थी मेरी। अनसर्टेन लीनियर सीटिंग अरेंजमेंट, ये भी हो गया था, फिफ्टीन आंसर था इसका, ठीक है। सीक्वेंस बॉक्स बेस्ड कंसेप्ट दिया था, ये भी ईजी थी, आराम से बन गई थी। इनइक्वलिटी में आ, दो से तीन क्वेश्चन, हाँ दो से तीन क्वेश्चन थे। एक का आंसर जिसमें हमें चेक करना था कि फॉल्स कौन सा है, जिसका आंसर मेरा आ रहा था लास्ट ऑप्शन, ठीक है। और मतलब सारे चेक किए थे, सारे ट्रू थे, बस एक फॉल्स था तो वो लास्ट वाला ऑप्शन था। बाकी एक में दे रखा था S is greater equals to A definitely true, तो हमें ये बताना था, तो इसमें भी ओनली वन ही आ रहा था। चाइनीज़ कोडिंग डिकोडिंग जो था वो भी ईजी था, आराम से कर सकते थे आप, ठीक है। ब्लड रिलेशन में एक का आंसर फादर इन लॉ आ रहा था, ठीक है। और मुझे दो के आंसर याद नहीं आ रहे, ठीक है, शायद एक का सिस्टर, शायद वाइफ था, ऐसा कुछ था। मीनिंगफुल वर्ड जिसका नेवी बन रहा था, एन ए वी वाई, ठीक है, एक ही वर्ड बन रहा था, ऑल्टरनेटिवली दे रखा था वर्ड, उसमें से हमें फोर्थ सिक्स्थ और नाइन टेंथ ऐसे करके कुछ बनाना था, तो नेवी बन रहा था जिसका हमें थर्ड वर्ड बताना था, वी आ रहा था। नंबर बेस्ड क्वेश्चन था जिसमें आपको नंबर्स दिए हुए थे, क्या था इसमें हमें मतलब वो प्लस टू करना था एंड माइनस थ्री करना था वो पोजीशन के हिसाब से। फिर उसके बाद हमें ये करना था कि जो नंबर रिपीट नहीं, मतलब जो नंबर रिपीट हो रहे हैं उन्हें छोड़ के जो रिपीट नहीं हो रहे ना उनका एडिशन बताना था, सम बताना था, ठीक है। सो ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो इसका आंसर क्या आया था आप ज़रूर बताइएगा, जो सम आया था मुझे याद नहीं है इसका। सो रीजनिंग में मैंने थर्टी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं आउट ऑफ थर्टी फाइव। सो अगर टोटल अटैम्प्ट की बात करें तो सेवेंटी फोर क्वेश्चंस मैंने अटैम्प्ट किए हैं। ये जो मतलब आ, वो थी शिफ्ट, ये शिफ्ट सही थी, मतलब मॉडरेट शिफ्ट थी, बहुत ईजी शिफ्ट नहीं थी, क्योंकि जो अगर रीजनिंग की बात करें पजल्स बहुत ज़्यादा पूछी थी, आप देख ही सकते हैं। एक पैरेलल वाली पजल, फ्लोर वाली पजल, अनसर्टेन पजल, मंथ वाली पजल, सीक्वेंस वाली पजल थी, मतलब पजल काफ़ी पूछी है, है ना, कि फाइव पजल्स तो पूछी ही पूछी है। सो आप बताइएगा कि आपने कितना अटैम्प्ट किया इसके अंदर और आपको लेवल कैसा लगा। सो ओवरऑल अटैम्प्ट मेरे सेवेंटी फोर अटैम्प्ट मैंने किए हैं। सो आई होप आपको वीडियो जो है अच्छी लगी होगी, बाकी जैसी भी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा एंड अपने अटैम्प्ट भी बताइएगा। सो अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो इस बार भी कट ऑफ थोड़ा सा कम जाने के चांसेस है, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव मान सकते हैं। रीज़न ये है क्योंकि इस बार आपने देखा ये वैकेंसी कैसी आई है, है ना, इस बार पिछली बार से डबल है वैकेंसीज, एट थाउजेंड के आसपास है इस बार वैकेंसी, तो फिफ्टी से फिफ्टी फाइव तक आप लेके चलिए कट ऑफ, इससे कम भी जाने के चांसेस है, ठीक है। सो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.